हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल BIHAR BOARD 10TH पर। आज का क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और आज के इस क्लास में 80 साइंस का ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर का वायरल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाला हूं, जो आपके एग्जाम में 20 फरवरी 2024 को मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में आपके एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल में नए हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के घंटे ऑल पर प्रेस कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। आपका जो पहला नंबर क्वेश्चन है, गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास कहलाता है। ए प्रधान अक्ष, बी मुख्य फोकस, सी में जो आपका वक्रता वक्रता त्रिज्या, डी में है गोलीय दर्पण का द्वारक। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए जो आपका प्रधान अक्ष कहलाता है। चलिए आपका दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या है, निम्न में से किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है? धनात्मक होती है यानी प्लस होती है, प्लस वाला। तो ए में आपका उत्तल दर्पण, बी में अवतल दर्पण, सी में जो आपका समतल दर्पण, डी में जो आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो है उत्तल दर्पण हो जाएगा। चलिए आपका तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या है, किस वर्ण रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे बड़ा यानी सबसे अधिक है? ए लाल, बी नीला, सी पीला, डी बैगनी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो आपका लाल, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है, किस वस्तु का प्रतिबिंब आंख के किस भाग पर पड़ता है? किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के किस भाग पर पड़ता है? ए रेटिना, बी पुतली, सी में जो आपका कॉर्निया, डी में जो आपका आइरिस। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए जो है ये रेटिना, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या है, पांचवा नंबर जो क्वेश्चन आपका निम्नलिखित में से निम्नलिखित में किस माध्यम में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है? ए पानी, बी लोहा, सी कांच, डी निर्वात। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो आपका निर्वात में सबसे अधिक होता है। चलिए आपका छठा नंबर क्वेश्चन क्या है, दूरदृष्टि वाला नेत्र साफ साफ देख सकता है। ए निकट की वस्तुओं को, बी दूर की वस्तुओं को, सी केवल छोटी छोटी वस्तुओं को, डी केवल बड़ी बड़ी वस्तुओं को। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा दूर की वस्तुओं को। दूर दृष्टि वाला नेत्र साफ साफ देख सकता है तो किसको देख सकता है? तो दूर की वस्तुओं को, निकट की वस्तुओं को नहीं। चलिए आपका सातवां नंबर क्वेश्चन क्या है, एक अभिसारी किरणपुंज समतल दर्पण पर आपतित होती है, परावर्तित किरणपुंज होगा। ए में आपका अभिसारी, बी में जो आपका समानांतर, सी में जो आपका अपसारी, डी में जो है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जो आपका ये समानांतर हो जाएगा। चलिए आपका आठवां नंबर क्वेश्चन क्या है, आपका आठवां नंबर क्वेश्चन है, यदि एक प्रिज्म में से एक वर्णीय किरण गुजरे तो इसका क्या नहीं होगा? ए अपवर्तन, बी विचलन, सी वर्ण विक्षेपण, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो आपका वर्ण विक्षेपण, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका नौ नंबर क्वेश्चन क्या है, वायु में कांच के उत्तल लेंस की वायु में शक्ति होती है। ए ऋणात्मक, बी धनात्मक, सी अनंत, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो आपका धनात्मक, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका दस नंबर क्वेश्चन क्या है, जल की एक गोलीय बूंद से, जल की एक गोलीय बूंद में व्यास के अनुदिश आपतित किरण का कितनी बार अपवर्ती अपवर्तन होगा? जल की एक गोलीय बूंद में व्यास के अनुदिश आपतित किरण का कितनी बार अपवर्तन होगा? ए एक, बी में दो, सी में तीन, डी में जो है आपका चार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है आपका दो, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या है, ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है आपका, स्विच लगाए जाते हैं, स्विच लगाए जाते हैं ए भूयोजित तार में, बी में जो आपका ठंडे तार में, सी में जो आपका गर्म तार में, डी में जो आपका इनमें से सभी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो आपका ये गर्म तार में स्विच लगाए जाते हैं। चलिए आपका बारह नंबर क्वेश्चन क्या है, जूल पर कुलाम कहलाता है। A watt, B ampere, C ohm, D volt. इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो आपका ये वोल्ट हो जाएगा। चलिए आपका ग्यारह तेरह नंबर क्वेश्चन क्या है आपका, चुंबकीय क्षेत्र का ऐसा ही मात्रक होता है। A A tesla, B farad, C के वेबर, डी में जो आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए जो आपका ये टेस्ला, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका चौदह नंबर क्वेश्चन क्या है, विद्युत घंटी विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करती है? ए उसमें प्रभाव पर, बी रासायनिक प्रभाव पर, सी में जो आपका चुंबकीय प्रभाव पर, डी में जो आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो है इसका चुंबकीय प्रभाव पर इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए आपका पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या है, पंद्रह नंबर जो क्वेश्चन है आपका, डायनेमो बद, डायनेमो बदलता है, डायनेमो बदलता है ए ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, बी में आपको यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, सी में जो आपका विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में, डी में जो आपका विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जो आपको यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या करता है, बदलता है यानी चेंज करता है। चलिए आपका सोलह नंबर क्वेश्चन क्या है, अपवर्तनांक का रंग पर निर्भर करना कहलाता है। अपवर्तनांक का रंग पर निर्भर करना कहलाता है। ए परिकिरणन, बी अपवर्तन, सी परावर्तन, डी वर्ण विक्षेपण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो है इसका वर्ण विक्षेपण, इसका सही आंसर हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है आपका, एक मोटर कार के पासवर्ड, एक मोटर कार के पाश्चर दर्शी दर्पण में बना प्रतिबिंब होता है। ए वस्तु से छोटा, बी वस्तु से बड़ा, सी वस्तु के तुल्य, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो है आपका वस्तु से छोटा होता है। चलिए आपका अट्ठारह नंबर क्वेश्चन क्या है, अट्ठारह नंबर जो क्वेश्चन है आपका, एक विद्युत सेल से धारा प्राप्त करने पर इसके सिरों के बीच विभवांतर का मान हो जाता है। ए विद्युत वाहक बल से अधिक, बी विद्युत वाहक बल से दुगुना, सी में जो आपका विद्युत वाहक बल से कम, डी में जो आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो आपका विद्युत वाहक बल से अधिक हो जाएगा। चलिए आपका उन्नीस नंबर क्वेश्चन क्या है, उन्नीस नंबर जो आपका क्वेश्चन है, एक अवतल दर्पण के ध्रुव एवं फोकस के ठीक माध्य स्थित बीम के लिए अब, अब आवर्धन होगा। एक उत्तल, एक अवतल दर्पण से, एक अवतल दर्पण के ध्रुव एवं फोकस के ठीक माध्य स्थित बीम के लिए आवर्धन होगा। ए एक, बी दो, सी एक बटे दो, डी में जो आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका बीस नंबर क्वेश्चन क्या है, जीवाश्म ईंधन के जलने से किनके ऑक्साइड उत्पन्न होते हैं? A sulphur, B carbon, C nitrogen, D इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो है इनमें से सभी, ये सारे क्या होते हैं, उत्पन्न होते हैं, सारे उत्पन्न होते हैं। चलिए आपका इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या है, इक्कीस नंबर जो क्वेश्चन है, मैं जितना भी क्वेश्चन बता रहा हूँ आपका बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जो आपके एग्जाम में सेम इसी तरह से पूछा जाएगा। अगर आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल में नए हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन घंटे ऑल पर प्रेस कर दीजिए। चलिए आपका इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या है, विद्युत वैद्युत प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक है। A ohm metre, B ohm, C ohm बटे मीटर, डी वोल्ट बटे मीटर। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो आपका ओम मीटर, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका बाईस नंबर क्वेश्चन क्या है, चुंबकीय चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर का एसआई मात्रक है। A watt, B joule, C weber, D जो है आपका वोल्ट। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है इसका वेबर, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका तेईस नंबर क्वेश्चन क्या है, समांग माध्यम से प्रकाश गमन करता है। समांग माध्यम से प्रकाश गमन करता है एक एक रेखा पर, ए वक्र रेखा में, बी वृत्त में, सी अनिश्चित तरीके से, डी सरल रेखा में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो है सरल रेखा में, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका चौबीस नंबर क्वेश्चन क्या है, यदि एक प्रिज्म में से एक वर्णित किरण गुजरे तो इसका नहीं होगा। ए वर्ण विक्षेपण, बी विचलन, सी अपवर्तन, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो आपका वर्ण विक्षेपण, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका पच्चीस नंबर क्वेश्चन क्या है, प्रत्येक इलेक्ट्रॉन पर धन ऋणात्मक आवेश होता है। प्रत्येक इलेक्ट्रॉन पर ऋणात्मक आवेश होता है। तो ए में आपका one point six into ten का power minus nineteen coulomb, twenty coulomb, B में है आपका one point six into ten का पावर माइनस एटीन कुलाम, डी में जो आपका one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कुलाम, डी में जो आपका one point six into ten का पावर माइनस सेवनटीन कुलाम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कुलाम। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपका इलेवन ट्वेल्थ में भी काम आएगा। चलिए आपका छब्बीस नंबर क्वेश्चन क्या है, एक घोल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, घोल का पीएच क्या हो सकता है? ए दो, बी नौ, सी सात, डी दस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए जो है दो, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका सत्ताईस नंबर क्वेश्चन क्या है, सत्ताईस नंबर जो क्वेश्चन है, लोहे की परमाणु संख्या है। तो लोहे की जो परमाणु संख्या है, तो लोहे की परमाणु संख्या कितनी होती है? तो ऑप्शन ए में आपका तेईस, बी में छब्बीस, सी में सत्ताईस, पचास, पच्चीस, डी में चौबीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा छब्बीस हो जाएगा।
चलिए आपका अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या है, सल्फर परमाणु की बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? ए चार, बी पाँच, सी छः, डी सात। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा आपका छः, इसका सही आंसर है। चलिए आपका उनतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, उनतीस नंबर क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाने की प्रक्रिया कहलाती है। ए ए जस्तीकरण, बी एनोडीकरण, सी स्मृतिकरण, डी में जो आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो आपका ये एनोडीकरण, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका बीस नंबर क्वेश्चन क्या है, कौन सा कार्बन यौगिक सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? A C H four, B C two H six, C में जो आपका C two H four, D में जो आपका सी थ्री एच एट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो है ये सी टू एच फोर, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका इकतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, इकतीस नंबर क्वेश्चन है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या है? विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र है ए सी ए ओ एच का whole two, B C A O O C L two, B C में आपका C A C O three, D में आपका C A S C O three का होल टू। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जो आपका ये C A O C L two, इसका सही आंसर हो जाएगा। बत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या है, रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को कहा जाता है? ए उत्पाद, बी अभिकारक, सी में जो आपका ए और बी दोनों, डी में जो आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो आपका ये अभिकारक, इसका सही आंसर है। चलिए आपका तैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, दूध टूथपेस्ट होता है, टूथपेस्ट होता है ए क्षारीय, बी अम्लीय, सी उदासीन, डी इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो आपका ये क्षारीय होता है, टूथपेस्ट क्षारीय होता है। चलिए आपका चौंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, चौंतीस नंबर क्वेश्चन निम्नलिखित में कौन कार्बोक्सिलिक समूह है? Carboxylic bond C H O, B double bond C O, C में आपका bond C O O H, B में डी में जो आपका बोन ओ बोन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है ये आपका ये सही आंसर हो जाएगा bond C O O H यानी कार्बोक्सिलिक एसिड क्या होता है, bond C O O H, ये सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए आपका पैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में किसके कारण अम्ल वर्षा होती है? निम्नलिखित में किसके कारण अम्ल वर्षा होती है? A C O two, B C O, C S O two, D C L two. तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है ये आपका सही आंसर हो जाएगा और एस ओ टू इसका सही आंसर है। चलिए आपका छत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या है, निकेल की परमाणु संख्या है, निकेल की ए सत्ताईस, बी अट्ठाईस, सी उनतीस, डी तीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर जो आपका बी है ये अट्ठाईस, इसका सही आंसर हो जाएगा, निकल का अट्ठाईस होता है। चलिए आपका सैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, एक जांच परखनली में लिए गए विलयन में एक लोहे की कील को डुबाया गया, आधे घंटे के बाद यह देखा कि विलयन का रंग परिवर्तन हो चुका है। उस कांच परखनली में विलयन का विलयन था A Z N S O four, B में आपका C U S O four और आपका डी में जो F E S O four, D और सी में F E S O four और डी में जो आपका L two S O four. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो है F E S O four, यानी ये आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका अड़तीस नंबर क्वेश्चन क्या है? एथेनॉल को सांद्र H two S four के साथ गर्म करने पर निम्नांकित में कौन सी गैस बनती है? A C two H six, B में सी एच फोर, सी में सी टू एच टू, डी में आपका सी टू एच फोर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो है सी टू एच फोर, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन क्या है? हीरा निम्नांक हीरा निम्नांकित में किस तत्व का अपरूप है? ए गंधक का, बी फास्फोरस का, सी सिलिकॉन का, डी कार्बन का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो है ये कार्बन का होगा। और और जो सबसे कठोर जो पदार्थ है तो ये हीरा ही है। चलिए आपका चालीस नंबर क्वेश्चन क्या है? चालीस नंबर क्वेश्चन है आपका, एक ग्राम सोने से कितना लंबा तार बनाया जा सकता है? ए दो मीटर, बी छः मीटर, सी ज़ीरो पॉइंट पाँच किमी और डी में जो आपका दो किमी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो है आपका, डी जो है ये दो किलोमीटर इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका इकतालीस नंबर क्वेश्चन क्या है? निम्नांकित यौगिकों में कौन जल में विलय है? एक A benzene, B methane, C glucose, D carbon dioxide. इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा ग्लूकोज, इसका सही आंसर है। चलिए आपका बयालीस नंबर क्वेश्चन क्या है? निम्नांकित में कौन निम्नांकित में कौन अम्ल गैस है? A C U C U bone Z N, B में P B bone S N, C में आपका सी you bone S N और डी में आपका N A bone H G. यानी आपका ये क्या है, जिसमें पारा होगा वही आपका अम्ल गम, अम्ल गम होगा। तो इसका जो ऑप्शन नंबर डी जो आपका ये एन ए एच जी इसका सही आंसर है। चलिए आपका तैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या है? एथिलीन का आयुपेक नाम है, एथिलीन का आयुपेक नाम है। तो ए में एथेन, बी में एथिन, सी में एथाइन, डी में इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा इसका क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जो आपका ये एथिन इसका सही आंसर है। चलिए आपका चौवालीस नंबर क्वेश्चन क्या है? चौवालीस नंबर क्वेश्चन आपका ब्यूटेन ब्यूटेनोन का अनुसूत्र सी टू एच एट ओ है, इसका क्रियाशील समूह है। ए एल्डिहाइडिक, ए एल्डिहाइडिक, बी में आपका कीटोनिक, सी में आपका एल, एल्कोहलिक, डी में आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो है ये एल्डिहाइडिक सही आंसर है। चलिए आपका पैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या है? एल्काइन में दो कार्बन परमाणु के बीच कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं? ए में दो, बी में तीन, सी में पाँच, डी में सात है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर जो बी है इसका तीन, इसका सही आंसर हो जाएगा। छियालीस नंबर क्वेश्चन क्या है? सिनेबार किस धातु का अयस्क है? A M G, B L, C F E, D H G. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो आपका ये एच जी पारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका सैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या है? सल्फर सल्फाइड अयस्क का सांद्रण निम्नांकित में किस विधि द्वारा होता है? ए ए द्रवण विधि, बी निस्ताना निस्तातन निस्तापन, सी हाथ से चुनकर, डी फेन उत्प्लावन विधि। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो आपका ये फेन उत्प्लावन विधि इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका अड़तालीस नंबर क्वेश्चन क्या है?
जल में वैद्युत अपघटन में कैनोड पर कौन सी गैस मुक्त होती है? A hydrogen, B ozone, C oxygen, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो आपका ये हाइड्रोजन, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका उनचास नंबर क्वेश्चन क्या है? निम्नांकित में कौन सा तत्व सबसे अधिक अधात्विक गुण वाला है? A C L, B N, C P, D S. तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जो है इसका ये एन सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका पचास नंबर क्वेश्चन क्या है? नीला थोथा तूतिया का रासायनिक सूत्र क्या है? चलिए इसका जो ऑप्शन ए में है आपका N A two C O three into ten H two, B में आपका C O four five H two, C में आपका C S C O three, D में जो आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है C O S four into five H two, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका इक्यावन नंबर क्वेश्चन क्या है? प्रदूषण मुक्त ऊर्जा स्रोत है। ए पवन ऊर्जा, बी सौर ऊर्जा, सी जल वैद्युत ऊर्जा, डी में जो आपका इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। चलिए आपका बावन नंबर क्वेश्चन क्या है? निम्नांकित में किस हाइड्रोकार्बन में कार्बन कार्बन परमाणु के बीच तीन आबंध होते हैं? होता है A C three H eight, B में आपका C three H four, D में आपका सी टू एच सिक्स और डी में जो आपका सी एच फोर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो आपका सी थ्री एच फोर, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए तिरपन नंबर क्वेश्चन क्या है? निम्नांकित में कौन सा यौगिक एरोमेटिक यौगिक है? A methane, B propane, C में आपका ब्यूटेन, डी में आपका बेंजीन। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो आपका ये बेंजीन, इसका सही आंसर है। चलिए आपका चौवन नंबर क्वेश्चन क्या है? उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण कहलाते हैं। ए अपमार्जक, बी साबुन, सी प्लास्टिक, डी रबर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है इसका ये साबुन, इसका सही आंसर है। चलिए आपका पचपन नंबर क्वेश्चन क्या है? एक कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या होती है। A N square, B N square बटे दो, सी में आपका टू एन स्क्वायर, डी में जो आपका एन स्क्वायर प्लस वन। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो है ये टू एन स्क्वायर, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका छप्पन नंबर क्वेश्चन क्या है? साइटोन का आकार होता है। ए ताराकार, बी गोलाकार, सी में जो आपका त्रिभुजाकार, डी में जो आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो है ये ताराकार, इसका सही आंसर है। चलिए आपका सत्तावन नंबर क्वेश्चन क्या है? निम्नांकित में कौन एक पादप हार्मोन नहीं है? ए ऑक्सीटोसिन, सिन, बी में एथिलीन, सी में आपका साइटोकाइनिन, डी में आपका ऑक्सीन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो आपका ये ऑक्सीटोसिन, इसका सही आंसर है। चलिए आपका अट्ठावन नंबर क्वेश्चन क्या है? यूरिया रक्त में कहाँ प्रवेश करता है? ए श्वसन नलिका में, बी में यकृत में, सी में वृक्क में, डी में फेफड़ा में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर जो है आपका बी जो है ये यकृत, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए उनसठ नंबर क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में कौन किसी पारिस्थितिक तंत्र का एक जैव घटक हो सकता है? ए तापमान, बी में आपका कवक, सी में वायु, डी में मृदा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो आपका ये कवक सही आंसर है। चलिए आपका साठ नंबर क्वेश्चन क्या है?
नर युग्मक तथा मादा युग्मक के सह संयोजन से बनता है। ए बीज, बी जाई जाई गोट, डी में जो आपका शुक्राणु और डी में जो आपका अंडाणु। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जो आपका ये जाइमोट, जाइगोट, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका इकसठ नंबर क्वेश्चन क्या है? पादप अपशिष्ट संचित रहते हैं। ये कोशिकीय रिक्तिकाओं, ये कोशिकीय रिक्ति रिक्तिकाओं में। चलिए इकसठ नंबर क्वेश्चन क्या आपका? पादप अपशिष्ट संचित रहते हैं। ए कोशिकीय रिक्तिकाओं में, बी में आपका पत्तियों में, सी में आपका छाल में, डी में इनमें से सभी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो आपका ये इनमें से सभी हो जाएगा। चलिए आपका बासठ नंबर क्वेश्चन क्या है? सामान्य अनु सामान्य अनुशिथिलीन रक्त दाब होता है। ए एक सौ तीस एम एम, बी में एक सौ बीस एम एम, सी में आपका एक सौ एम एम, डी में आपका अस्सी एम एम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो है साठ एम एम, इसका सही आंसर है। चलिए आपका तिरसठ नंबर क्वेश्चन क्या है? मनुष्य, बिल्ली तथा चमगादड़ के अग्रपाद है। ए और समजात अंग, बी में आपका समजात अंग, सी में आपका अवशेषी अंग, डी में आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जो आपका ये समजात अंग सही है। चौसठ नंबर क्वेश्चन क्या है आपका? पादप में फ्लोएम उत्तरदायी है। ए जल संवहन, बी में है आपका एमिनो अम्ल संवहन, सी में आपका ऑक्सीजन संवहन, डी में आपका भोजन संवहन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो है ये एमिनो अम्ल एमिनो अम्ल संवहन हो जाएगा। चलिए आपका पैंसठ नंबर क्वेश्चन क्या है? एक वयस्क मनुष्य के कितने दांत होते हैं? ए अट्ठाईस, बी छत्तीस, सी बत्तीस, डी चौंतीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है, ऑप्शन नंबर सी आपका बत्तीस सही आंसर है। चलिए आपका सड़सठ नंबर छियासठ नंबर क्वेश्चन क्या है? एंड्रोजन क्या है? नर लिंग हार्मोन, बी मादा लिंग हार्मोन, सी में आपका पाचक रस, डी में आपका इनमें से सभी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नर लिंग हार्मोन। चलिए आपका सड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या है? न्यूरॉन का वह हिस्सा जहां जानकारी हासिल की जाती है। ए में आपका तंत्रिका का सिरा, बी में आपका तंत्रिकाक्ष तंत्रिकाक्ष, सी में आपका डेंड्राइट, डी में आपका कोशिका पीठ। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो आपका ये डेंड्राइट, इसका सही आंसर है। चलिए आपका अड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या है? अनुवांशिकता का सिद्धांत सिद्धांत किसने प्रस्तावित किया? ए में आपका लामार्क, बी में आपका चार्ल्स डार्विन, सी में आपका गरेवर ग्रेगर जॉन मेंडल, डी में आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो आपका बेगार जॉन मेंडल हो जाएगा। चलिए आपका उनहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है? प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश अभिक्रिया निर्भर करती है। ए जल पर, बी सूर्य की रोशनी पर, सी में आपका क्लोरोफिल पर, डी में जो है आपका इनमें सभी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जो है ये सूर्य की रोशनी पर हो जाएगा। चलिए आपका सत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है? सूर्य में उत्पादित मूत्र मूत्राशय में जाता है। ए मूत्र मूत्र मार्ग से, बी मूत्र वाहिनी से, सी ए और बी दोनों से, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है ए एवं बी दोनों हो जाएगा। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है आपका? इकहत्तर नंबर क्वेश्चन रक्त क्या है? ए कोशिका, बी पदार्थ, सी उत्तक, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है, ऑप्शन नंबर सी उत्तक इसका सही आंसर है। चलिए आपका बहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है? फूल में नर जनन प्रजनन अंग है। ए वर्तिका, बी वर्तिकाग्र, सी अंडाशय, डी पुंकेसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो है आपका ये पुंकेसर सही आंसर है। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है आपका? द ओरिजिन ऑफ सीरीज इनके द्वारा लिखा गया है। ए गड़े ए ग्रेगर जॉन मेंडल, बी में आपका ग्रीज मैन, सी में आपका चार्ल्स डार्विन, डी में आपका लामार्क। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C Charles Darwin इसका सही आंसर है। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है आपका? मानव आहार नाल का सबसे लंबा भाग है। ए ग्रासनली, बी बड़ी आंत, सी में जो आपका, सी में आपका छोटी आंत, डी में आपका अमाशय। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो आपका ये छोटी आंत सही आंसर है। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है आपका? इनमें से कौन मादा पर इनमें से कौन मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? ये गर्भाशय, बी शुक्रवाहिका, सी में आपका डिंबवाहिनी, डी में जो आपका अंडाशय। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी शुक्रवाहिका। चलिए आपका छिहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है? किस जीव में हीमोग्लोबिन नहीं होता है? ये मक्खी, बी पक्षी, सी मनुष्य, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो आपका ये मक्खी सही आंसर है। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है आपका? मनुष्य में श्वेत रक्त कोशिका की जीवन अवधि कितनी होती है? ये दो से तीन महीना, बी बीस से तीस दिन, सी में आपका चार चार महीना से अधिक, डी में आपका बारह से बीस दिन। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो है ये बारह से बीस दिन इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका अठहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है? प्रसिद्ध पुस्तक वो माइकोग्राफिया किनके द्वारा लिखी गई है? A Robertson, B Darwin, C आपका रॉबर्ट बुक, डी में जो आपका ब्राउन। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है, option number C Robert Hooke इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका उन्नासी नंबर क्वेश्चन क्या है? पौधों और पशुओं की कोशिका का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है? ए कोशिका विज्ञान, बी उत्तक विज्ञान, सी में जो आपका अनुवांशिकी, डी में जो आपका साइटोजेनेटिक्स। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए जो है, ऑप्शन नंबर ए आपका कोशिका विज्ञान हो जाएगा। चलिए आपका लास्ट नंबर क्वेश्चन क्या है? लास्ट और आखिरी नंबर क्वेश्चन आपका, पौधों में भोजन किस रूप में जमा होता है? A glucose, B starch, C protein, D fatty acid. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है, ऑप्शन नंबर बी आपका स्टार्च इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए मैं एक से अस्सी तक का वायरल वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता दिया हूँ जो आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को मैट्रिक और परीक्षा में ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल में नए हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन या घंटे ऑल पर प्रेस कर दिए कर दीजिए और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। चलिए तब तक के लिए बाय बाय, फिर अगले वीडियो में। Thank you.